हेलो फ्रेंड्स तो आज मैंने गूमनी का प्लान बनाया है यह सामने बिजली मादेव की पहाड़ी है उस तरफ जाने की कोशिश करता हूं उत्तर चाहबube को यह सामने बलानो की पहां अजाबन की का प्लान बनाश भीचक एज ठान बनाया है प्रॉण नौला आज हम इस रोड की ओर जा रहे हैं यह है दोस्तों नीचे च्छोड नाला और यह वो पुल है जहां से मैं अभी आया गाड़ी लेकर और यह राइट साइड में जो रास्ता है सीधा आगे मनिकरन कसोल की और जाता हुआ यह है फ्रेंट्स तिर्मिरा जिससे की दातुन भी की जाती है और यह दानतों के लिए बहुत अच्छे होते हैं इसके यह बीज अगर हम इने अपने मूँ में डाले तो बहुत अच्छा यह बीज है यह खुर्मानी का पेड़ है यह है यह है दोस्तों अनारदाने का पेड़ और साथ में जो रोड नजर आ रही है नीचे यह आगे इस तरफ मनिकरन कसोल लिए इस गया लोड़े स्काइब आपकली कुछा आपकशाहर से क्था नजर गया जोच्छाहरता है यह सामने ब्रेयनड गाउँ है दोस्तों और वो उस तरफ नरोगी गाउं और यहां जाए फ्रेंट्स आज मैं भ्रेंड रोर पर आया था व्रेंड गाउं से उपर हूं इस तेम है और यहां से उपर बिजली महादेव का ट्रेक है लगभग एक घंटा लगता है यहां से और यह जो नीचे दिख रहा है यह शहर है अब रास्ता कुछ इस तरह का है यहां पर कच्चा रास्ता है तो फ्रेंड जही सडक आगे जो है आगे जाती है मगर मैं आगे नहीं जा रहा हूं और यहां से बिजली महादेव को भी आदे से घंटा लगता है पैदल जाने को यह जो फ्रेंड पहाड़ी है उपर यहीं बिजली महादेव है यहां से इसके पिछे उस तावर के पिछे है है आगे पिजली महादेश का यहीं ठावर के पितिमर और यहां से जागे जागे यहां से जागे एंटियों। झाल झाल दोस्तों यह आपको जो पुल नज़रा रहा है यह पहले पुराना पुल हुआ करता था लकडी का कच्चा पुल और फ्रेंड्स यह पारवती नज़ी है जो पारवती वैंजी से होती हुई आगे भुंतर में व्यास्माजी से मिलती है फाइनली मैं च्रोडनाला आगया हूँ और अब यहां पर इस फूडवें से मैंने मैगी और की है तो तोड़ी सी पेट पूजा कर ली जाए फिर उसका घर चला जाए हूँ सबसे अच्छी बात दोस्तों यह है कि इन्होंने डस्ट बीन भी साथ में रखे हुए हैं मैगी टेस्ट की जाए तो सिंपल मैगी 30 रुपीज और वेजिटेवल्स डालके मैगी 40 रुपे ठीक है अच्छा है दोस्तों आप यहां पर फूड हब में रिफ्रेश्मेंट ले सकते हैं और यह भाई नहीं पास के गाउंड जीया के रहने वाले हैं और यह जो कुक है इनसे मैंने बात की है धरमशाला से है जिन को यह लंच भी बनाते हैं प्राइब बनाते हैं